Good morning students, welcome to the Sun Public School DAG online classes. Dear students, आज की हमारी इस क्लास में हम हमारे पॉइंट बी के ऊपर डिस्कस करेंगे। So student, chapter number first, page number ten, ध्यान से अपनी बुक में देखें। कल हमने tick the correct option, fill in the blanks, point A clear कर लिया था। आज कि हमारी इस वीडियो में हम पॉइंट बी के ऊपर डिस्कस करेंगे। सो स्टूडेंट्स ध्यान से देखें। क्वेश्चन फर्स्ट है बी का, what is the universe, write a short note on it. Universe क्या है, इसके ऊपर एक शॉर्ट नोट लिखना है हमें। पेज नंबर फाइव जो दे रखा है वीडियो में, पेज नंबर फाइव ओपन करें, देखें पेज नंबर फाइव पे यूनिवर्स के बारे में क्या दे रखा है। देखें पेज नंबर फाइव दे रखा है व्हाट इज यूनिवर्स। तो इसमें यूनिवर्स वाला पॉइंट अबाउट फिफ्टीन बिलियन से लेकर, डियर स्टूडेंट ध्यान दें, पेज नंबर फाइव ये यूनिवर्स लिख रखा है, लिख रखा है इसमें अबाउट फिफ्टीन बिलियन से लेकर एक्सपेंडिंग, इसका लास्ट वर्ड है एक्सपेंडिंग दे रखा है, एक्सपेंडिंग तक ये आपका बी फर्स्ट। समझ में आया? ये आपका अबाउट फिफ्टीन बिलियन से लेकर एक्सपेंडिंग तक ये आपका बी फर्स्ट। अब देखें बी टू, बी टू क्या है? How and when was the sun born. हमें सन के बारे में बताना है, तो इसमें देखें सन के बारे में, सन जो है how and when, page number five पे देखें, इस पे दे रखा है our sun is the nearest star to us, was born like this about four point six billion years ago दे रखा है। ये बी टू, वीडियो में ध्यान से देखें पेज नंबर फाइव पे, ये बी टू है आपका, clear. B two, our sun which is the nearest star to us was born like about this about four point six billion years ago. आया समझ में? अब अगला देखिए question number third, what is solar system, explain in detail. निकाले सोलर सिस्टम, The solar system दे रखा है। आप इसमें the family से लेकर the family से लेकर वाइट तक, the family से लेकर वाइट तक, ये हमारा बी थर्ड। अगला देखें B four, why is earth called a unique planet, page number seven पे देखें इसके। Our earth, our earth is a unique planet, देखा पेज नंबर सेवन निकालें, our earth is a unique planet दे रखा है, यहाँ से लेकर लाइफ तक, our earth a unique planet, यहाँ से लेकर आपको लाइफ तक, ये आपका बी फोर। अगला देखें B five, what are satellite, satellite क्या है, page number eight, page number eight निकालें, इस पे दे रखा है सैटेलाइट का बी फाइव का पहला पॉइंट है, बी फाइव का पहला पॉइंट देखें सैटेलाइट वाले पे, the satellite, B five का पहला पॉइंट यहाँ से लेकर अर्थ तक, ठीक है, ए हेवनली बॉडी से लेकर अर्थ तक, ये पहला पॉइंट है। दूसरा point there are two, B five का दूसरा पॉइंट there are से लेकर फोर ए कास्ट तक, फोर ए कास्ट तक, ठीक है, ये आपका B five complete. So students, ये हमारा चैप्टर फर्स्ट ज्योग्राफी में कंप्लीट हो गया। कल हम chapter two latitudes and longitudes के ऊपर चर्चा करेंगे। मुझे उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन आंसर अच्छे से समझ में आए होंगे। सो thanks, धन्यवाद।